So guys welcome back to the channel और आज की इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे, ठीक है, इंग्लैंड की हिस्ट्री के बारे में, ठीक है। तो उसकी हिस्ट्री जानने से पहले हम उसकी लोकेशन एक बार परफेक्टली जान लेते हैं और कुछ कंट्रीज़ जान लेते हैं जो हमें जाननी है, उसकी लोकेशंस देख लेते हैं। तो गाइस ये देख रहे हैं आप spain, ठीक है, ये वाली कंट्रीज़ देखिएगा और ये वाला जो France है इसको देखिएगा, ठीक है, और साथ में क्या है ये यूनाइटेड किंगडम जिस पे लिखा हुआ है, जिसमें लंदन यानी कि जिसे हम britain नाम से भी जानते हैं, लेकिन डिफरेंस है। और डिफरेंस क्या है गाइस, ये वाला जो पोर्शन आपको पिंक वाले कलर पे दिख रहा है ना, ये वाला पोर्शन और इधर वाला पोर्शन, ये वाला छोटा सा पोर्शन जो है कौन सा, <clears throat> नॉर्थ Ireland, ठीक है, क्योंकि ये नॉर्थ पे लोकेट करता है तो उसको हम बोलते हैं नॉर्थ Ireland, और बाकी क्या नीचे बचा हुआ वो बोलता है रिपब्लिक ऑफ Ireland. तो ये जो नॉर्थ Ireland है और ये जो पूरा वाला पिंक वाला पोर्शन है, इसमें इंग्लैंड आ जाता है एक तरफ, ऊपर वाली तरफ नॉर्थ में Scotland आ जाता है और इधर वेस्ट में जो है इसके Wales आ जाता है। तो Wales, इंग्लैंड और Scotland प्लस ये नॉर्दर्न Ireland, ठीक है, इसको मिला के हम बोलते हैं कि क्या, यूनाइटेड किंगडम, ठीक है। और अगर britain की बात करें तो britain में हम जो है इसको छोड़ देंगे, ठीक है, ये वाले पोर्शन को, नॉर्दर्न Ireland को छोड़ देंगे, तो इतना वाला पोर्शन जो भी है इसे हम बोलेंगे great Britain या फिर britain, जिसमें आ जाएगा क्या, इंग्लैंड, Scotland और Wales, ठीक है। सो गाइस यही था। और मैंने तीसरी चीज़ बताई थी कि ब्रिटिश आइल्स, तो ब्रिटिश आइल्स में ये वाला जो पूरा लैंड मास है ना, ये वाला जो पूरा आइलैंड है, यूनाइटेड किंगडम का आइलैंड और Ireland का आइलैंड, ठीक है, दोनों आइलैंड को हम मिक्स कर देंगे और साथ में सिक्सटी थाउजेंड ऐसे छोटे-छोटे हमें आइलैंड्स मिलेंगे यहाँ पे, लैंड मासेस मिलेंगे छोटे-छोटे, ठीक है। तो उन सबको इंक्लूड अगर कर देंगे तो किस में आ जाएंगे, ब्रिटिश आइल्स में आ जाएंगे, ठीक है गाइस। तो ये था बेसिक डिफरेंस। तो चलिए चलते हैं history of England पे। हम्म, सो हाँ, वो एक चीज़ और आप ध्यान पे रखना, लोकेशन ऑफ क्या बोलते हैं ये spain और France, ठीक है। देखिए France और spain और इंग्लैंड का जो है काफ़ी खास संबंध है पुराने टाइम से, ठीक है। काफ़ी वॉर्स वगैरह होती थी और काफ़ी अच्छे से रिलेशंस भी थे, शादी वगैरह भी होती थी, ठीक है, लोग घूमने भी आते थे यहाँ से France से। है ही कितना सा, देखिए कितना सा है ये। जैसे अपना हम तमिलनाडु में रामेश्वर से लंका की तरफ जाते हैं, श्रीलंका की तरफ, तो वैसी एक पोर्शन ऑफ क्या सी वाटर है, तो उसको हमें क्रॉस कर दें, बस हम पहुँच गए लंदन, ठीक है। जैसे कि आप ये देख सकते हैं, ये इंडिया है, ठीक है। इंडिया से अगर हमें श्रीलंका जाना है तो एक रामेश्वर का पुल आता है, ये छोटा सा आपको पोर्शन दिख रहा है, पानी के ऊपर राम सेतु वगैरह बना है, तो इसमें हम क्रॉस करते हैं तो पहुंच जाते हैं। तो वैसे ही इन द सेम सेंस यहाँ पर हमें देखने के लिए मिलता है, ठीक है। सो गाइस यही है, देखिए ये इंग्लैंड और ये France और ये spain, इन तीनों कंट्रीज़ में खास संबंध है। तो आइए देखते हैं कैसे। गाइस आइए टाइमलाइन और एक ब्रीफ हिस्टोरिकल इवेंट के थ्रू हम समझते हैं। सो गाइस बात है बारह सौ पंद्रह यानी कि ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टीन एडी की। At this point of time क्या आया था, मैग्ना कार्टा आया था इंग्लैंड पे, ठीक है।
तो मैग्ना कार्टा क्या था? That was a bill of rights, यानी कि ये डिफाइन करता था राइट्स को, rights of peoples, rights of different type of, वहाँ पे जितने भी बिशप्स वगैरह रूल करते थे, जो कि किसके अंदर आते थे, इंग्लैंड के अंदर आते थे। तो एक टाइप ऑफ पार्लियामेंट और राजा की क्या क्या पावर होंगी और क्या पार्लियामेंट की क्या क्या पावर होंगी, तो उसके बीच में एक ये शॉर्ट टाइप ऑफ राइट था। तो आप देख लीजिएगा मैग्ना कार्टा क्या था, एक डॉक्यूमेंट है, ठीक है। सो इससे ज़्यादा मैं क्या ही बताऊं क्योंकि बहुत बड़ी लंबी वीडियो मुझे कवर करनी है, सो इस पर तो नहीं बताऊंगा। तो उस समय जो है 1215 में जो रूल हुआ करता था इंग्लैंड पे, उस राजा का नाम था किंग जॉन टू, ठीक है। सो देखिएगा इस विस्तार से समझिएगा, अच्छे से डीपली समझिएगा, मैं अच्छे से समझाने की कोशिश करूंगा। और लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए, ठीक है, because I am putting my hundred percent effort in this video. So if you like the video do like share and subscribe and share among with your friends guys. Please make it, make ensure that you should share among with your friends, ठीक है, एंड लाइक द वीडियो। इससे ज़्यादा क्या ही बोलूँ। तो देखिएगा इस 1215 का टाइम था, किंग जॉन सेकंड का रूल था, और किंग जॉन सेकंड के टाइम पे मैग्ना कार्टा एक डॉक्यूमेंट था, बिल ऑफ राइट्स, वो यहाँ पे साइन हो गया था। और मैंने बताया था मैग्ना कार्टा क्या था, it was a bill of rights, ठीक है, सर्टेन राइट्स की बात करता था, राजा ने उसने साइन कर दिया, ठीक है। और तब से जो है पार्लियामेंट जो है यहाँ पे वो और राजा के बीच में कुछ कुछ पावर्स डिवाइड हो गई, और जिससे पार्लियामेंट भी यहाँ पे थोड़ी थोड़ी शक्तिशाली धीरे धीरे बनने लगी। देखिए आइए चलते हैं, देखते हैं कैसे बनती हैं। तो चलिए फॉर your का इन्फॉर्मेशन मैं लिख ही देता हूँ यहाँ पे। Magna Carta was a type of document या फिर अमेंडमेंट बोल लीजिए, ठीक है, which controls the power of king in certain limit, ठीक है, ये आप लिख लीजिएगा। सो गाइस अब क्या ही छुपाऊँ आप लोगों से, आप लोग को मैं बता ही देता हूँ कि क्या कहते हैं कि जो किंग को राजा वगैरह, सॉरी किंग को जो जब भी टैक्स वगैरह लिवाई करना होता था, टैक्स वगैरह लगाना होता था, तो उसको जो है इस अमेंडमेंट के बाद, मैग्ना कार्टा के बाद जो है अपने मेंबर्स, अपने मिनिस्टर से सलाह लेनी पड़ती थी, डिस्कस करना पड़ता था, ठीक है, ताकि टैक्स लगाएं या ना लगाया जाए, किस तरीके से टैक्स लगाया जाए। तो एक limited power on the king हो गई थी। So before levying taxes in his empire, king has to ask member of his parliaments, एक शॉर्ट टाइप ऑफ पार्लियामेंट थी, तो उनसे पूछना पड़ता था। सो गाइज यहाँ से खेल शुरू हुआ मोनार्की वर्सेस पार्लियामेंट का, ठीक है। मोनार्की वर्सेस पार्लियामेंट, मोनार्की वो होती है जहाँ पे राजा शासन करता है, पार्लियामेंट यानी कि राजा की जो पावर होती है वो सीमित हो जाती है, ठीक है। अब राजा तो यहाँ पे शक्तिशाली था ही, पार्लियामेंट भी उस पर नज़र बनाए रखी हुई थी, ठीक है गाइज। तो गाइज टाइमलाइन को आगे बढ़ाते हैं। पार्लियामेंट की बात कर रहे थे, तो पार्लियामेंट 1485 में दो ग्रुप्स में बढ़ जाती है। एक तरफ होते हैं house of Lancaster, house of Lancaster, और दूसरी तरफ होते हैं हाउस ऑफ यॉर्क।
ठीक है guys, so at this point of time क्या है कि पार्लियामेंट की पावर रेज हो गई है, ठीक है, इस पहले से ज़्यादा रेज हो गई है, किंग से ज़्यादा शक्तिशाली यहाँ पे क्या है, पार्लियामेंट है। तो अब जो हाउस ऑफ लैंसेस्टर में है उसमें कौन कौन से किंग्स आते हैं देख लेते हैं। किंग्स थे वहाँ पर, कहने का मतलब ये है कि जो हाउस ऑफ लैंसेस्टर के लोग थे वो किन किन राजास को सपोर्ट करते थे और कैसे कैसे यहाँ पे खेल स्टार्ट हुआ। सो ये एक बार देख लेते हैं पहले गाइस ब्रिटिश एम्पायर पे, ठीक है। तो British empire Norman Britain eleven sixteen, eleven sixty six से 1154 टाइम पीरियड आप देख लीजिएगा। फिर मिडल एज आता है, फिर ट्यूडर्स एरा आता है, स्टुअर्ट एरा आता है, ठीक है। हम्म, ये ट्यूडर्स एरा इंपॉर्टेंट रोल आता है, यहीं से आता है स्टुअर्ट्स एरा। फिर सिविल वॉर और रेवोल्यूशन छिड़ जाता है। फिर एम्पायर एंड सी पावर तो आपको पता ही है, विक्टोरियन britain भी आपको पता ही है। तो मैं यहाँ तक फोकस करूंगा स्टुअर्ट एरा और सिविल वॉर और रिवॉल्यूशन तक, ठीक है गाइज। सो जो ट्यूडर्स एरा था ना और स्टुअर्ट्स एरा था, तो उसकी शुरुआत यहीं से होती है ट्यूडर एरा की। तो हाउस ऑफ लैंसेस्टर जो है उसमें जो राजा होते हैं उनमें से एक राजा जो है इसका, उनमें से एक जो जना है वो ट्यूडर्स, यानी कि हाँ ट्यूडर एरा को जो है ओरिजिन होता है ट्यूडर एरा का, और राजा का नाम क्या होता है। सो उस समय जो हाउस ऑफ लैंसेस्टर होते हैं उसमें, अ, इंपॉर्टेंट पीपल्स होते हैं लाइक, अ, Henry फोर, ठीक है। Henry फोर से ही जो है इसका वंश आगे बढ़ता है, तो Henry VIII आता है, इसका बेटा Henry VI आता है, Henry VII, ऐसे ऐसे करके पोते पर पोते। और दूसरी तरफ होता है हाउस ऑफ यॉर्क। तो हाउस ऑफ यॉर्क में जो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ हैं, हम्म, एडवर्ड फोर, एडवर्ड फाइव, रिचार्ड थर्ड, ठीक है। तो ये हो गए हाउस ऑफ यॉर्क्स के जितने भी रूलर्स हैं, और ये हो गए हाउस ऑफ एंसेस्टर का आता है Henry फोर्थ, और फिर इसका बेटा, इसका पोता, ऐसे ऐसे करके Henry five, Henry six, Henry seven, आप समझ गए होंगे। तो गाइस हम चलते हैं Henry VII पे और Henry VIII पे, और फिर Henry VIII, ठीक है। तो ये जो Henry VIII, Henry VII, ये सब ट्यूडर्स एरा स्टार्ट हो जाते हैं यहाँ पे। तो अब चलते हैं ट्यूडर एरा पे। सो ट्यूडर एरा स्टार्ट होने से पहले, अम, यूरोप में मॉडर्न एरा आता है या फिर मिडिल एज बोलते हैं। सो गाइस मॉडर्न एरा जो यूरोप में स्टार्ट होता है 1453 एडी से स्टार्ट होता है। तो ये होता क्या है, ऑटोमन एम्पायर होता है और कॉन्स्टेंटिनोपल होता है, इन दोनों के बीच में संघर्ष होता है, अम, ठीक है। सो, सो ये जो कॉन्स्टेंटिनोपल है ना, सो गाइस ये होता है बाइजेंटाइन एम्पायर का हिस्सा, ठीक है। तो बाइजेंटाइन एम्पायर को जो है ये ऑटोमन एम्पायर वाले जो लोग हैं इसको हरा देते हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं ग्लोब पे कहाँ पर है ये, ठीक है। सो गाइज ये वाला जो पोर्शन है spain वगैरह का, बेसिकली आज का जो spain है तो वो सेंटर हुआ करता था बाइजेंटाइन एम्पायर का। और ओटोमन एम्पायर, ओटोमन तुर्क्स तो आपको पता ही है, जब मोहम्मद साहब आए थे, ठीक है, इस्लाम के यू नो फाउंडर, ठीक है, इस्लाम रिलीजन के फाउंडर, तो उन्होंने उनके ही कुछ वंशज थे, ठीक है, तो आगे चल के उनके कैलिफेट्स वगैरह, तो उनके ग्रुप वगैरह बने, तो उनके बीच में जो है एक ग्रुप बना था उनका ग्रुप, और यहाँ पे जो है ये Roman Catholic religion versus Islamic religion, इनके बीच में जो बैटल हुई, ठीक है, तो उस बैटल का नाम है बैटल ऑफ पेलिकानोन या फिर पेलाकानम, ठीक है, ये काफ़ी खतरनाक बैटल हुई थी। तो इसके बाद जो है बेजेनाइट एम्पायर यानी कि जो इटली वगैरह, सॉरी जो spain वगैरह जो जितना भी उस समय पोर्शन आता था वो सब हार गए, ठीक है, और इनका बोलबाला रहा था किसका, ये ऑटोमन एम्पायर वालों का, ठीक है। तो सो डेट है ten eleven thirteen twenty nine की, ठीक है, इस दिन ये बैटल हुआ था, बैटल ऑफ पेकानॉन, ठीक है। और फिर जैसे ये बैटल हुआ था तो फिर 1453 से मॉडर्न एरा स्टार्ट हो गया, ठीक है, मॉडर्न एरा स्टार्ट हो गया। फिर उसके बाद क्या हुआ कि यूरोप और एशिया के बीच में जो, जो भी ट्रेड हुआ करता था वो कहाँ से हुआ करता था, ये आपको दिख रहा है, ये मेडिटेरेनियन सी, ठीक है, ये ब्लैक सी और ये कैस्पियन सी, ठीक है, और ये रहा अपना क्या नॉर्थ अटलांटिक ओशन। तो आज की डेट में अगर किसी को ट्रेड वगैरह करना है यूरोप से अगर इंडिया आना है, या तो वो ऐसे होके तुम्हारा पूरा घूम के ऐसे समुद्र से होके इधर से ये तुम्हारा इधर आ जाएगा, ठीक है, चाइना, और ये इधर इंडिया आ जाएगा, या फिर अदर वे उसके पास है यूरोप से अगर आना है, ठीक है, तो ये जो है ऊपर से तो आ नहीं सकता क्योंकि वो पोल वाली साइड है, तो हमेशा जो है बर्फ़ वगैरह से ढका रहता है। So it not possible for the ship voyages to make their way, to make their voyage, ठीक है। सो यहाँ से अगर किसी को स्टार्ट करना होएगा तो पुराने टाइम में क्या हुआ करता था, 1329 में जब बैटल ऑफ पैलाकनोन या पैलाकेनम हुआ था, तो उस समय, उससे पहले की बात जो है, उस समय जो है कोई ऐसे फ्रेंडली रिलेशन थे, ठीक है। तो जो भी अगर ट्रेड वगैरह करना होता था किसी भी फ्रेंच कंट्री को, इंग्लैंड को, ठीक है, यहाँ से अगर इटली विटली, spain, पुर्तगाल, किसी को भी ट्रेड करना था तो यहाँ से मेडिटेरियन सी के थ्रू होके आते थे ये लोग, ठीक है। और यहाँ से जो है गाइज स्ट्रेट ऑफ गिब्रल्टर है, आई थिंक सो, अगर मैं गलत हूँ तो कोई नहीं, आप लोग सही हो जाइएगा, आप सही कर लीजिएगा। यहाँ स्ट्रेट ऑफ गिब्रल्टर से ही रेड सी में आते थे और फिर रेड सी से होके गल्फ ऑफ एडन से होके सीधा आते थे हमारे प्यारे भारत, या फिर कोई भी अगर इंटरनेशनली ये वीडियो को देख रहा है तो इंडिया पे आते थे, ठीक है, यहाँ पे आते थे। और जितनी भी एशियन कंट्रीज है इधर आके मतलब यहाँ पे ट्रेड करते हैं, मतलब it was the way of trading from Europe to Asia. अब देखिएगा इस तो युद्ध हो गया, ठीक है, battle of battle of Pelekanon 1329 में, तो फिर <clears throat> जो है ये जो रास्ता था गाइस ये भी बंद कर दिया तुर्कों ने, ठीक है। ये पूरा जो एरिया कौन डोमिनेट करेंगे, ये अरब कंट्रीज़ हैं सारी, तो जितने भी ये तुर्क थे, तुर्क लोग थे, अरब पीपल्स थे, तो इन लोगों ने डोमिनेट किया यहाँ पे और यहाँ से आने नहीं दिया किसी भी यूरोपियन कंट्रीज़ को। सो इस तरीके से बाद में जो है यूरोपियन कंट्रीज़ ने अपने, मैं बताऊँगा अभी, अपने अपने जो वॉयेजेस ढूंढे एशिया में ट्रेड करने के लिए, तो इसी तरीके से इंडिया आए। इंडिया में इन्होंने मतलब अपना कॉलोनी फैलाई और साथ में ही जो है अमेरिका भी पहुंच गए इसी सर्च में कि हमें ट्रेड सर्च चाहिए, तो अमेरिका पहुंच गए। वहाँ पे इन्होंने अपनी थर्टीन कॉलोनी सेटल की। तो गाइस मैटर वो नहीं है, हमें जो बात करनी है वो हमें इंग्लैंड पे बात करनी है, तो उस पर हम बने रहेंगे क्योंकि बताने के लिए तो बहुत कुछ है आप लोगों को, लेकिन पर्टिकुलरली अगर मैं टॉपिक पे बात करूं तो फिर इंग्लैंड ही है, क्योंकि मेरे उसमें क्या है कि मैं बताते बताते एक जगह से दूसरी जगह चला जाता हूँ, सो भटक जाता हूँ, कहने का मतलब ये है, तो भटकूंगा नहीं, and I have to keep this in mind. So मैं कहाँ पे था? आ, हाँ गाइस, तो मैं ट्यूडर एरा पे था, ठीक है। ट्यूडर एरा की स्टार्टिंग जो हो गई थी, ठीक है, मॉडर्न एरा स्टार्ट हो गया था। हाँ सो गाइस ट्यूडर एरा का जो टाइम पीरियड है 1483 से 1603 तक है, ठीक है। इसके जो इंपॉर्टेंट रूलर्स है, Henry VIII हो गया, ठीक है, Henry VII हो गया, Edward six, Mary Tudor, Elizabeth, ठीक है गाइस। तो आइए देखते हैं कैसे हो गया, क्या क्या स्टोरी रही होगी इनकी। तो ये गाइस जो Henry VIII है ना, ये काफ़ी मतलब यू नो रोमांटिक रूलर था और मैंने इसकी हिस्ट्री पढ़ी तो काफ़ी मतलब यू नो रोमांटिक लगी थी मुझे भी, बिकॉज इसके काफ़ी सारे मैरिशियल मैरिटल अफेयर्स थे, ठीक है, एक्सटर्नल अफेयर्स बोलते हैं जिसे, ठीक है, और साथ में जो है इसकी छः शादियाँ हुआ करती थी, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट यू नो स्टोरी बन जाती है अगर आप ये जानना चाहते हैं तो मैं बता ही देता हूँ, चलिए क्या ही करना है, है ना। आ, तो गाइस ये बताने से पहले मैं आपको बताता हूँ कि ये जो है spain देख लेते हैं और France देख लेते हैं, ठीक है। तो ये जो मैं आपको बताया रूलर Henry VIII, ठीक है, जो रूल था Henry VIII, तो पंद्रह सौ फिफ्टीन हंड्रेड नाइन में जो है इंग्लैंड की गद्दी पे बैठ जाता है, ठीक है। सो ये ट्यूडर वंश से होता है, ट्यूडर एरा से होता है, और इसके पिताजी जो होते हैं Henry सेवन, Henry सेवन, ठीक है। ये जो होते हैं ये क्या करते हैं, एक बैटल करते हैं spain से। spain और इंग्लैंड के बीच में गाइस लड़ाई होती रहती है। आ, क्यों होती है गाइस? ये spain की लोकेशन देखिए, France की लोकेशन देखिए, सॉरी मतलब France और spain और इनके बीच में आपस में अनबन होती रहती है। क्यों? क्योंकि इनके पास जो है एरिया है, समुद्री एरिया है, ठीक है, कोस्टल रीजन है। यहाँ पे अगर ये अपना काबू पालेंगे तो यहाँ पे क्या करते हैं, फ्रीली ट्रेड कर सकते हैं, ट्रेड पॉइंट बना सकते हैं, इंडस्ट्रीज़ खोल सकते हैं, ठीक है। तो उस टाइम पे तो इंडस्ट्रीज़ वगैरह का उतना स्कोप नहीं था, बट फिर भी जो है मतलब एक वर्चस्व अपना कायम कर लेते थे, ठीक है। तो इसके जो पिताजी थे Henry सेवन, तो उन्होंने क्या किया था, France में गाइस एक पो, पोर्ट है, नॉर्थ France में हुआ करता है पोर्ट, ठीक है, यानी कि सी पोर्ट जहाँ पे समुद्री जहाज वगैरह आके रुका करते थे। तो उस समय भी वो काफ़ी नाव वाव तो चलती ही थी। 1492 में गाइस क्या होता है, सीज ऑफ बुलोग्न हो जाता है। Boulogne is a coastal city in northern France, ठीक है। आ, ये है France और ये है नॉर्दर्न France, ठीक है। तो यहाँ पे जो है, और देखिए britain के कितने पास पे ही है, तो यहाँ पे जो Henry सेवन होते हैं, Henry VIII के पिताजी, वो जाके यहाँ पे कब्जा कर लेते हैं, लड़ाई वगैरह करते हैं। और जो लड़ाई होती है गाइस यहाँ पे वही होती है, कोस्टल एरिया है यहाँ पे, जो काफ़ी अच्छा फिशिंग ग्राउंड भी है, ठीक है गाइस यहाँ पे। तो मछली वछली खाएंगे बढ़िया करके, डिनर करेंगे, राजा को और क्या ही चाहिए।
खुद भी खाओ और दूसरों को भी खिलाओ, बढ़िया करके ऐशो आराम से। तो कैसे हम राजा राजा कहते हैं ना, बट ऐसा अगर हम खुद को रख के देखें वहाँ पे तो we are also type of king, ठीक है। तो उस समय वहाँ पे रहते थे, पॉपुलेशन उतनी ज़्यादा थी नहीं, तो जैसा मैं अनुमान लगाता हूँ कि ऐसा कुछ था नहीं, तो यही छोटी छोटी चीज़ों के लिए लड़ते वड़ते रहते होंगे। तो गाइस ये चीज़ ध्यान रखेंगे यार, 1493, ठीक है। तो इसके जो पिताजी हैं पहले से यहाँ पे रूल करने के फिराक में हैं Henry VIII के। तो आइए चलते हैं Henry VIII की स्टोरी पे आते हैं। काफ़ी यू नो इंपॉर्टेंट स्टोरी हो जाती है for those who are real means who are really in love और रोमांस वगैरह जिनको भी पसंद है लाइक मी। सो सो अगर Henry VIII को मैं अगर रोमांटिक किंग बोलूँ तो मैं गलत नहीं हूँ, ठीक है। आइए मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ आपको उसकी वजह भी बताता हूँ। सो इम्पोर्टेंट हो जाता है guys. So Henry VIII and his extra marital affairs, आप चाहे तो गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं, इसके बारे में आपको बहुत कुछ मिल जाएगा, ठीक है। और फिर इसकी मैरिजेस, ठीक है। तो गाइस मैं आपको बता दूं इसकी छः पत्नियां होती हैं, सिक्स वाइफ्स होती हैं। क्या क्यों होती हैं, कैसे होती है, ये देखते हैं, ठीक है। 1509 का टाइम पीरियड है, जैसे कि मैंने आपको बता ही दिया, Henry VIII जो है इंग्लैंड की गद्दी पे बैठ जाता है और अपनी गद्दी में बैठने के बाद छः हफ्ते बाद ही जो है इसकी शादी किससे हो जाती है, Catherine से हो जाती है, ठीक है। अब इनकी शादी हो जाती है और मैं आपको बता दूं Catherine जो है विडो होती है इसके भाई की, ठीक है। इसके भाई का नाम होता है Arthur, ठीक है। तो Arthur की पत्नी होती है, Arthur की डेथ हो जाती है। उसके बाद जो उसका जो छोटा भाई होता है, एल्डर ब्रदर, ठीक है, सॉरी मतलब बड़ा भाई होता है, छोटा भाई होता है कौन, ये Henry VIII, ठीक है। तो इसके संग जो है इसकी मैरिज हो जाती है, किसकी, ये Catherine की, ठीक है, Catherine, ठीक है। तो Catherine किसकी बेटी होती है गाइस, Catherine जो होती है King Ferdinand और क्वीन इसाबेल, ठीक है, ये लोग होते हैं spain के, ठीक है। सो गाइज ये जो नॉर्थ ईस्टर्न पोर्शन है ना spain का, ये वाला पोर्शन, तो यहीं कहीं ये रहते थे। तो हम ये भी बोलते हैं Catherine of Aragon, ये वाली पोर्शन को एरागोन बोलते हैं। Aragon is the space in Spain, north eastern space in Spain. So guys अब शादी तो हो जाती है, अब बात होती है अपने वंश को आगे बढ़ाने की। तो जो किंग होता है Henry VIII जो होता है, तो तमाम कोशिशें करता है अपने वंश को, यानी कि ट्यूडर्स एरा को, ठीक है गाइस, ये ट्यूडर एरा का एक राजा होता है, तो ट्यूडर एरा चल रहा है, ठीक है, अभी britain में। तो ट्यूडर एरा को आगे बढ़ाने के लिए एक वंश की शुरुआत करता है, मतलब कोशिश, तमाम कोशिशें करता है कि एक वंश मिल जाए, यानी कि एक बेबी बॉय मिल जाए, मेल हायर मिल जाए, ठीक है। ठीक है, इसको ध्यान से देखिएगा, मेल हायर मिल जाए, बट ऐसा हो नहीं पाता है, तमाम कोशिश करता है, ठीक है। Henry VIII की शादी होती है किससे पहले, तो Catherine से होती है। Catherine कहाँ की रानी होती है, spain की। तो जैसे मैंने बताया छः में छः हफ्ते बाद ही जो है, छः हफ्ते बाद ही 1509 में इनकी मैरिज हो जाती है। तो इनकी एक बेटी होती है, बेटा तो हो नहीं पाता, एक बेटी होती है तमाम कोशिशों के बाद भी। सो बेटी का नाम क्या होता है, ये बेटी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी गाइज, Mary tudor, ठीक है गाइज।
तो अब देखिए बेटी हो गई, अब इसको चैन नहीं है Henry VIII को, ठीक है, और Catherine से बेटा हो नहीं रहा है। तो गाइस इन्हीं के कोर्ट में एक लड़की होती है एलिजाबेथ ब्लेसी ब्लाउंट, टेक केयर करने के लिए होती है एलिजाबेथ ब्लेसी ब्लाउंट। तो ये किसकी टेक केयर करती है? Catherine की। और गाइस मैं आपको बता दूं ये जो एलिजाबेथ ब्लेसी ब्लाउंट है ये लेडी इन वेटिंग Catherine की भी होती है और साथ में एनी बॉलिन की भी होती है, ठीक है। सो Henry साहब, सर Henry VIII की दो शादियां हो जाती हैं Catherine, उसके बाद Catherine से इसको कोई बॉय नहीं होता तो Catherine के बाद ये किससे शादी कर लेता है? इसी के एक कोर्ट में लेडी इन वेटिंग होती है जो Catherine की देखभाल करती है, उसका नाम होता है एनी बोलन। सो गाइस इसका टाइम पीरियड अगर आपको बताऊं तो 1500 जनवरी 1533 में ये मैरिज कर लेता है। किससे मैरी कर लेता है? एनी बोलेन को अपनी धर्मपत्नी बना लेता है, ठीक है। Henry VIII धर्मपत्नी तो खैर क्या ही बनाता है। और इसी एनी बोलेन से कौन होती है? queen Elizabeth, ठीक है, जिसको you know British empire यानी इंडिया में जो भी ब्रिटिश वो का ब्रिटिश रूल का जो फाउंडर माना जाता है तो इसी को माना जाता है, ठीक है। इसी के चार्टर से जो है आते हैं, ठीक है, इंडिया पे ये चार्टर प्रोवाइड कर देती है ईस्ट इंडिया कंपनी को, ठीक है। सो गाइस उस पर भी मैंने सेपरेट वीडियो बनाई हुई है तो जाके देख लीजिए ईस्ट इंडिया कंपनी का आगमन कैसे होता है भारत में, मैं लिंक नीचे प्रोवाइड कर दूंगा। तो एनी बोलेन जो होती है सेकंड वाइफ होती है Henry VIII की, और इसकी जो बेटी होती है इससे भी गाइस बेटी ही होती है, हाँ, मैंने बता दिया था, एलिजाबेथ। सो ये जो एलिजाबेथ ब्लेसी ब्लाउंट होती है लेडीज़ इन वेटिंग होती है। लेडीज़ इन वेटिंग क्या होती है गाइस? एक ऐसी you know काम वाली आप बोल सकते हो, यानी कि to take care of the queen, ठीक है, क्वीन की जो भी है देखभाल करने के लिए होती है लेडीज़ इन वेटिंग, ठीक है, एलिजाबेथ ब्लेसी ब्लाउंट। तो इससे जो है क्या होता है, राजा का नैन मटक्का शुरू हो जाता है, ठीक है। अब नैन मटक्का शुरू हो जाता है तो जो किंग होता है Henry VIII, ठीक है, Henry VIII और इसके बीच में कुछ ऐसे ही हो जाता है, तो इससे भी इसका एक बेबी बॉर्न होता है और जो कि इलेजिटिमेट होता है। क्यों? क्योंकि ये तो एक काम वाली है, ठीक है। और Henry तो खैर महान आदमी का ही छोड़ा, इसको भी नहीं छोड़ा। सो Henry और एलिजाबेथ ब्लेसी ब्लाउंट का एक मेल होता है बेटा, ठीक है, मेल चाइल्ड होता है, ठीक है। अब इनका बेटा होता है, इनकी शादी वादी तो होती नहीं है, और ऐसे ही मस्ती मस्ती में बाबा तो रहते मस्ती में, तो इनने क्या कर दिया, कांड कर दिया, और उस कांड का नतीजा कौन हुआ, एक मेल चाइल्ड हो जाता है, और मेल चाइल्ड का नाम सो गाइस Henry फिट्जरॉय, ठीक है। ये इलेजिटिमेट चाइल्ड होता है। अब देखिए बेटा तो हो जाता है लेकिन इलेजिटिमेट होता है ना, इसके वंश का नहीं होता, इसके वंश को आगे नहीं बढ़ा सकता, ठीक है। सो क्या होता है फिर धीरे धीरे राजा और नैन मटक्का करता है। अब किससे करता है, फिफ्टीन ट्वेंटी की बात है, ठीक है, 1520 की बात है तो 1520 पे किससे नैन मटक्का हो जाता है राजा का, उसका नाम है एनी बोलेन। और फिर आगे चल के हम देखेंगे जनवरी 1533 में शादी कर लेता है। तो इस हिसाब से ये बन जाती है इसकी सेकंड वाइफ। आइए फिर से थोड़ा पीछे चलते हैं, मुझे मज़ा नहीं आता ना स्टोरी को छोड़ने में। सो मैं बता रहा था कि हेनरी फिट्जरॉय इस दुनिया में आ जाता है, और कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले नहीं करता, तो ज़्यादा बारे में इसके बात नहीं करेंगे। सो गाइस ये चीज़ हम ध्यान पे रखेंगे, लेडीज़ इन वेटिंग, ठीक है, ये जो लेडीज़ इन वेटिंग है ये जो होती है एलिजाबेथ ब्लासी ब्लाउंट क्या होती है, एक लेडीज़ इन वेटिंग होती है, इसकी टेक केयर के लिए होती है। और दूसरी जो है वो ये एनी बॉलिन होती है, ये भी लेडीज़ इन वेटिंग होती है गाइज, ठीक है। इससे नींद में टक्का हो जाता है, काफ़ी खूबसूरत होती है, काफ़ी सुंदर होती है, बढ़िया होती है, ठीक है। तो राजा को पसंद आ जाती है। राजा तो क्या होता है अब क्या ही बताऊँ, इसके प्यार में पागल ही हो जाता है, ठीक है। सो अब ऐसा पागल हो जाता है कि अपनी जो पहली बीबी है कैथरीन, ठीक है, इसको डिवोर्स देने की सोच लेता है, ठीक है। तो गाइस आखिरकार डिवोर्स देने की सोच तो लेता है, लेकिन इस सोच में कि इससे जो है मेरा मेल हायर होगा एनी बॉलिन से, तो इसका जो है काफ़ी यू नो आप टाइम पीरियड देख रहे हैं 1520 में इससे इसका नैन मटक होता है और 1533 में जाके शादी कर लेता है, मैरिज कर लेता है। तो आपको कितना टाइम पीरियड दिख रहा है, 13 साल का जो टाइम पीरियड है, काफ़ी यू नो अफेयर्स चलता है इनके बीच में, और ये कैथरीन को भी पता रहता है। तो कैथरीन मन ही मन जो है जलती है, पता तो रहता ही है, पता तो चल ही जाता है, चाहे कितनी अफेयर्स कर लो, ठीक है, सच्चाई तो सामने आ ही जाती है। तो गाइज होते होते क्या ही होता है कि एनी बोलेन और Henry VIII की भी एक बेटी आ जाती है। बेटी का नाम क्या होता है, एलिजाबेथ। और ये ही guys important you know importance हो जाती है यहाँ से। एलिजाबेथ जो है क्वीन बनती है आगे जाके, ये वाली एलिजाबेथ नहीं है, ठीक है, एलिजाबेथ ब्लेसी ब्लाउंट ये अलग होती है, लेडीज इन वेटिंग वर्कर होती है, लेकिन इसकी जो बेटी पैदा होती है ना यहाँ पे एनी बॉलिन की, यही जो है क्वीन बन जाती है आगे चल के इंग्लैंड की, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। सो गाइज फिर से चलते हैं Henry VIII पे। काफ़ी मस्त मौला इंसान है, रोमांटिक राजा है, तो ठीक है। एक लड़की और आती है इसकी लाइफ में, लेडी रॉचफोर्ड, ठीक है। अब ये लेडी रॉचफोर्ड जो होती है ना, ये इसी की बहन होती है, किसकी, एनी बॉलिन, ठीक है। तो एनी बॉलिन की बहन होती है लेडी रॉचफोर्ड, ठीक है, ऑन Henry VIII. तो इसका इसके संग भी अफेयर चलता है गाइस, ठीक है, वाइफ नहीं बनती है, अफेयर चलता है, बस नोट करते रहिएगा, ध्यान में दीजिएगा, ठीक है, कीप इट इन माइंड, ठीक है। इसका और इसका अफेयर चलता है। तो अब मनी मन क्या होती है कि यार बहन है कौन, एनी बॉलिन, तो जलन तो होती है। तो एनी बॉलिन क्या करती है, इसको साइड कर देती है, यानी कि इसको एक पर्टिकुलर वर्ड है, रुको मैं बताता हूँ, बैनिश कर देती है गाइस। कौन करती है, एनी बॉलिन, ठीक है, एनी बॉलिन बैनिश्ड Lady Rochford, just because कि ये किंग के काफ़ी क्लोज जा रही थी और ये चीज़ एनी बॉलिन को पसंद नहीं आती। तो गाइस होता क्या, जब भी Henry VIII यानी कि महाराजा या ना जिल्ले इलाही को जब कभी भी अपनी बीबी से छुटकारा पाना होता है तो वो एक चार्ज लगा देता है, ठीक है। और गाइस वो चार्ज होता है, देख लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा, ट्रीजन एंड एडल्ट्री, ठीक है। ट्रीजन और एडल्ट्री का चार्ज लगा देता है। ट्रीजन एडल्ट्री तो सभी जानते होंगे, ठीक है गाइस, ये having sexual relationship with other male members और other female members, that is called adultery. So treason जो है, treason is the term use for to help enemies, यानी कि शत्रुओं की मदद करना और या फिर देश के संग गद्दारी करना, सिंपल वर्ड में बोलेंगे गद्दार। तो एक गद्दार और एडल्ट्री का जो है चार्ज लगा देता है। अगर कभी भी छुटकारा पाना होता है तो देखेंगे, ठीक है, कैथरीन, एनी बॉलिन, इन सबसे ऐसे छुटकारा पाता है धीरे धीरे के छह बीवीज जो होती है इसकी सिक्स वाइफ्स हो जाती हैं। तो गाइज इस, इस चार्ज के बेसिस पे, um, 1536 को, ठीक है, ये जो एनी बॉलिन होती है इसकी सेकंड वाइफ होती है, अब सेकंड वाइफ बन जाती है ना 1533 में, तो ये कैथरीन जो है first wife, second wife Anne Boleyn. तो 1536 में इसी चार्ज पे जो है, क्योंकि इसको कोई और पसंद आ जाता है, रीज़न वो होती है, तो इसका जो है सर कलम करवा देता है, बीहेडेड करवा देता है 1536 में इसकी, you know, इसको हैंग करवा देता है, डेथ हो जाती है इसकी, डेथ ऑफ एनी बॉलिन, ठीक है। कैसे हो जाती है, बीहेड करवा देता है, यानी कि सर कलम करवा देता है मुगल आजम की तरह। हम्म, तो गाइस आपको ये मैं बता दूं कि ये लोग जो होते हैं कैथोलिक, रोमन कैथोलिक रिलीजन पे बिलीव करते हैं सारे, ठीक है, अभी तक, ठीक है। ये जो Henry VIII होता है ये भी करता है। तो होता क्या है कि मैं आपको थोड़ा सा बताना भूल गया था, लेकिन बताना क्या भूल गया था, मुझे अच्छा, मुझे ठीक नहीं लगा बताना, तो मैं चलो बता ही देता हूँ, टाइम वेस्ट हो रहा था। सो कैथरीन जो है, कैथरीन को जब ये डिवोर्स देता है ना Henry VIII, ठीक है, तो डिवोर्स देता है फिफ्टीन, ये 1533 के आसपास ही देगा, क्योंकि उसके बाद ये शादी कर लेता है एनी बोलिन से। तो जब डिवोर्स देता है तो गाइस यहाँ पे जो पार्लियामेंट होती है, यानी कि जो सोवरेन में होती है, जैसे कि मैंने बताया था कि पार्लियामेंट होती है, ठीक है, सो पार्लियामेंट के पास पावर होती है और पार्लियामेंट देखती है कि क्या बुरा है क्या भला है, तो पार्लियामेंट को भी दिख रहा है कि यार ये राजा गलत कर रहा है कहीं ना कहीं कैथरीन के संग, अब बेटा नहीं हो रहा है तो क्या ही करें, तो इसका मतलब ये थोड़ा ना कि अफेयर्स करे, शादी कर ले दूसरी। तो अब Henry VIII जो है जिद पे अड़ जाता है, जिद पे अड़ जाता है किससे, एनी बोलिन से शादी के लिए। तो अब यहाँ के जो चर्च वाले होते हैं, ठीक है, प्रीस्ट वगैरह होते हैं जो स्ट्रांगली सपोर्ट करते हैं रोमन कैथोलिक रिलीजन को, तो ये इसकी शादी के लिए, मतलब इसकी डिवोर्स के लिए जो क्लेम करता है ना कि ट्रेजरी और एडल्ट्री का जो चार्ज लगाता है, ठीक है, इस पे भी लगाता है और गाइज इस पे भी लगाता है। मैंने बताया था ना जब कभी भी डिवोर्स लेना होता है तो ये ऐसे ही चार्ज लगा देता है, तो कैथरीन पे भी ये लगा देता है ट्रेजन का चार्ज, ठीक है, और नहीं कैथरीन पे ये लगाता है गाइज इसका चार्ज, इसका जो भाई था ना Catherine के भैया Arthur, सॉरी Catherine का हस्बैंड, ठीक है, रियल हस्बैंड यही था, और ये इसका भैया था, किसका? <clears throat> जो ये जो हम पढ़ रहे हैं, हम क्या ही पढ़ रहे हैं, हम क्या पढ़ रहे हैं, Henry VIII, ठीक है, Henry VIII का ब्रदर होता है Arthur, ठीक है। तो ये मतलब Catherine और इसका डिवोर्स कैसे होता है ये आप समझिए। उसके बाद जो है एनी बॉलन आती है, फिर एनी बॉलन की 1536 में डेथ हो जाती है। तो एनी बॉलन कैसे आती है, तो एनी बॉलन ऐसे आती है, जो Henry होता है वो चार्ज लगाता है Catherine पे, ठीक है, जो Catherine है, ठीक है, ऐसा बोल देता है कि Catherine जो थी वो हमारे वंश की कभी थी ही नहीं, ठीक है, मतलब हमारे हमारे से उसका कोई रिलेशन ही नहीं था, क्योंकि जो मेरा भाई था Arthur, ठीक है, उसने जो है कंज्यूमेट किया था, ठीक है, Catherine, Catherine so Catherine के संग जो है Arthur ने कंज्यूमेट किया था। कंज्यूमेट इज अ वर्ड, ठीक है, like relationship completed by having sex, so having physical relationship, और शादी वादी नहीं होते। तो ये कहना ये चाहता है कि जो मेरा भाई था Arthur, ठीक है, इसने कोई शादी वादी नहीं की थी Catherine से, इसने बस मस्ती मजाक में, ठीक है, तो समझ सकते हैं आप लोग, समझदार है, सो क्या ही बताऊं। सो उसके बाद Henry VIII जो यही चार्ज देता है कि ये जो है हमारी फैमिली से बिलोंग नहीं करती है, तो मैं इससे, इसको मैं कैसे अपनी वाइफ कर, वाइफ का दर्जा दे सकता हूँ, तो मुझे इससे डिवोर्स चाहिए और इसने मुझे धोखा दिया है गाइज, ये बता के कि मैं तुम्हारी भाई की वाइफ हूँ, सो इसने मेरे संग फ्रॉड किया है। तो इस बेसिस पे जब ये रोमन कैथोलिक रिलीजन या रोमन कैथोलिक चर्चेस वगैरह को जब ये अपना कॉज बताता है डिवोर्स का, ठीक है, तो ये सोचते हैं, देखते हैं कि यार ये गलत कह रहा है, क्या ही बोल रहा है, ये बकवास कर रहा है, ये प्यार में पागल हो गया एनी बोलन के, ठीक है, तो एनी बोलन के प्यार में पागल हो गया तो ये अनाप शनाप बक रहा है और क्या ही बोलते हैं। तो इस बेसिस पे जो है ये रोमन कैथोलिक रिलीजन या चर्चेस वगैरह, फादर वगैरह, प्रीस्ट वगैरह जो है मना कर देते हैं इसको, किसको, Henry VIII को, कि तुम्हारी शादी नहीं हो सकती, ये वैलिड नहीं है, डिवोर्स भी नहीं होएगा। तो ये गुस्से में आके क्या करता है, ये हो जाता है, ये काफ़ी इनरेज्ड हो जाता है गाइस। इनरेज्ड, इनरेज्ड का मतलब होता है किसी चीज़ से लेके बहुत गुस्सा हो जाना, ठीक है, यानी कि बहुत ही गुस्से में आ जाता है, इनरेज्ड हो जाता है। और उसके बाद ये क्या करता है कि एक अपना अलग सेपरेट चर्च बना लेता है, ठीक है, ठीक है, इंग्लिश चर्च England का मतलब अपना एक सेपरेट चर्च बना लेता है कि बोलता है जाओ मैं नहीं मानता तुम्हारी बात, ठीक है, मैं अपना चर्च बनाऊंगा, मैं अपने प्रीस्ट बैठाऊंगा, ठीक है, जो मेरी बात सुनेंगे, और फिर वहाँ पे जाके ये शादी कर लेता है। तो ये होती है एनी बॉलेन और इसकी कहानी, ठीक है। तो कहानियों के शहर में तुम्हें लेके जाऊँ। सो गाइस काफ़ी लंबी हो रही वीडियो है नहीं, चलिए कोई नहीं, क्या ही हो रही है, सेकंड पार्ट मैं बना दूंगा। तो इसकी डेथ जो हो जाती है 1536 में, और डेथ का रीज़न मैंने आपको बता दिया था, इस, इसका अलग होता है Catherine का, और हैन, ये एनी बॉलिन का होता है ट्रेजन और एडल्ट्री का, ठीक है, समझा दिया था। तो 1536 में इसकी डेथ हो जाती है, और डेथ के बाद क्या होता है गाइस, ये मैं आपको अब तो पक्का ही सेकंड वीडियो में बनाऊंगा, क्योंकि 20 मिनट से ऊपर की वीडियो हो गई है I think so.
सो चलते हैं इसके सेकंड पार्ट में बनाएंगे। अपलोड करने में भी दिक्कत होती है, अब इतना रईस तो हूँ नहीं कि मेरे पास हम्म, जल्दी से हो जाए अपलोड वगैरह, इतनी अच्छी टेक्नोलॉजीज वगैरह है नहीं। सो देखते हैं फ्यूचर में कुछ होएगा तो चलते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई, अभी तक की स्टोरी पसंद आई, तो सेकंड पार्ट तो मैं पक्का लेके ही आ रहा हूँ, क्योंकि इसकी वीडियो की लेंथ लंबी हो रही है, ठीक है। सो बहुत जल्दी मैं इसके पार्ट सेकंड इसमें कर दूंगा, नीचे आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, और साथ में मैं दूसरी वीडियो भी डाल दूंगा, ठीक है, जिसमें मैंने बताया how Europeans came to India, तो वो भी जाके देख लीजिएगा। So guys please like share support करें ज़्यादा से ज़्यादा, it will further motivate me to make more and more videos for you guys. तो गाइस चलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।